ओम स्रीगरने इशानाम दोस्तों ओम गनपती समाधान यूटूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात कने वाले 24 नौंबर बुद्वार आज के मकर रासी फल के बारे में आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और विशाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्तिकी महत्मून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाई भी बताएंगे दोस्तों वीडियो आगे सुरू काडिशन पहले मेरे आपनों को से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्क्राइब करें आप अपनी बुद्धी और कारिय कुसलता से अपना पक्ष मजबूत बना लेंगे आज आपके कर्चे भी बढ़ेंगे लेकिन धनका अगमन भी होता रहेगा आपके कारिय सफलता पूर पूरे हो जाएंगे आज आर्तिक लाब होने के कारण आप चिंता और तनाव से मुक्त रहेंगे आपका दिन सुक वैसांती से बीतेगा आपका मन अती प्रसन भी रहेगा दोस्तो पारिवार एक सहयोग बना रहेगा और आपके लंबित पड़ेवे कारिये आप पूरा करने में सक्षम रहेंगे दोस्तो अब भात कर लेते हैं आपके लिए क्या नेगटियू रहने वाला है आज घर परिवार या किसी दोस्त रिष्टेदार की वज़े से कुछ तनावत्मन हो सकता है कुछ समच्चा खड़ी हो सकती है इसलिए संयम से काम ले संभल करने हन्यता आपको नुक्सान उठाना पढ़ सकता है दोस्तो आपका विश्टाय और केरीर कैसा रहेगा मार्केटिंग के विश्टाय से जुड़े लोगों को विश्यस लाप प्राप्त हो सकता है विश्टाय में इन्हें आर्थिकलाब भी हो सकता है कहीं से अधिक धना आने की उमीद भी हो सकती है किसी ने विश्टाय को लेकर कोई पिलान बना रहे हैं तो अभी इसे इस तागित ही रखें कारोबार के लिए अच्छा समय है नोकरी पेसा जातकोर के लिए दिन सामाने रहने वाला है और विद्यारतियों के लिए भी ये दिन काफी सामाने ही रहेंगे दोस्तों आप बात कर लेते हैं आपका घर परिवार कैसा रहने वाला है आज पारिवारिक जीवन में प्रेम और आपसे सहयोग बना रहेगा किसी सदस्य की वजह से आप काफी खुस रहेंगे कोई सुकत सामाचार आपको प्राप्त हो सकता है मांगलिक कारीकरम की योजना भी बन सकती है या आप मांगलिक कारिकरों में भी सामिल हो सकते हैं माता-पिता का स्वास्त उत्तम रहेगा और भाई-बेनों का स्योग और सपोर्ट आपको अफ़स सही प्राप्त होगा आज पारिवार्ग जीवन का पी सुकत पूर रहने वाला है जीवन साती से कोई सुकत समचार आपको प्राप्त हो सकता है जीवन साती हो या साती प्रेम जीवन के लिए उत्तम समय होने वाला है दोस्तो आप बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसे रहने वाला है स्वास्त से संबंदी समझ साएं समाप्त हो जाएंगी उनमें सुधार होगा, स्वास्त उत्तम रहेगा और अधिक स्वास्त रहेने के लिए आपनी अमित्य योग करें व्यायाम करें, प्रानायाम करें और स्वास्त रहें दोस्तो आज आप ये उपाय वश्य करें किसी गोमाता को हरा चारा खिलाएं और इसके साथ ही भगवान स्री गणेश को मोदक का भोग लगाएं और एक 108 बारिश मंत्र का जाब करें ओम स्री गणेश आय नमा ओम स्री गणेश आय नमा इस प्रकारों पाय करने से आपकी मनो कामनाई पूरी होंगी दोस्तों आपको भगवान सिरी गणैश का शिरुवात प्राप्तों कमेंट में जै गणैश अवश्य लिखें धन्यवाद आपका दिन सूब और मंगल में हो